हेलो आप सब लोग आई होप आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे आज हम बात करेंगे और सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अब्डेट मिलता रहे साथी साथ आपको बता दूँ रक्षा बंदन आने वाला है और आप लोगों के लिए हमारी आप पे स्पेशल डिसकाउंट जो है 30 परसेंट का ये अवेलिबल है कुछ दिनों के लिए तो जो लोग हमारी आप में कोर्स लेना जाते हैं काफी देंच चे तो आप लोग ले सकते हैं औरेडी हमारी आप पे जो कोर्स जबब 500 रुपे के होते हैं 30 परसें डिसकाउंट के बाद सिरफ आपको 300 रुपे में जो है वो मिल जाएंगे और टेस्ट सीरीज जो है अलग-अलग एक्जाम की वो सिरफ 150 या फिर 125 रुपीज के करीप लिब आपको जो है वो मिल जाएगी 20-20 टेस्ट है तो और आउंड 5-6 रुपे में आपको एक टेस्ट जो मिल जाता और ये विस्ता करके एक नया लोगो जो है लाउंच करा है अपनी डी-ब्रेंडिंग करी गई है कंपनी के द्वारा वह कौन सी कंपनी ने करा है तो देखो मैं आपको बता दू जो एर इंडिया है जिसको आप लोग जानते हैं एर इंडिया को किस ने खरीदा है ये क्वेशन भी कि एर इंडिया को किस ने खरीदा तो पहला पंड ये यह याद रेखना ये अब टाटा ग्रूप ने खरीद लिया पहले भी एर इंडिया टा ग्रूप का ही था ये और आप बहुत बहुत बड़ा इवंड को शुउरू किया था डेली ते altogether गया गाए और इसका नाम रखा यह दोनों चीज़ें बता होनी चाहिए एर इंडिया ने ही डी ब्रेंडिंग करी है अब विस्ता जो है वो किसको रिप्लेस करेगा अब यहां पर देख सकते हैं बीचे भी स्क्रीन पर अपनी यहां पर अब दूसरी चीज यहां पर आती है पहले जो ओल लोगों था उसमें क पहले जो था उसको किस से रिप्लेस करा गया है अब यहां पर विस्ता के साथ तो यह आप लोगों को पहला पॉइंट जो है वो याद रखना है टाटा गूरुप ने डिसेंबर में यह लिया था रिप्रेंडिंग करने का डिसीजन तो अब जाके यह पूरा यहां पर कंप्लीट हुआ है तो इसको याद रखेगा विस्ता जो है एर इंडिया ने करा है नेक्स पर आते हैं यूनियन होम मिनिस्टर्स मैडल फॉर एक्सिलेंस इन इंवेस्टिगेशन तो आपको यहां पर बता दो टोटल 140 लोग थे जिनने इस अवार्ड से समानित करा गया था यूनियन होम मिनिस्टर्स मैडल फॉर एक्सिलेंस इन इंवेस्टिगेशन 2023 जो है यह किस फील्ड में मिलता है तो यह जो भी लोग पुलीस परस्टनल है जो काम करते हैं इंवेस्टिगेशन की फील्ड में तो उन लोगों को यहां पर इस अवार्ड से समानित किया गया है तो में अब्जेक्टिव यही था कि जो हाई परफेशनल स्टैंडर्स हैं इंवेस्टिगेशन के किसी भी क्राइम को इंवेस्टिगेट करने के तो उसे जो है सेट करने के लिए यह वार्ड रखा गया था और 140 लोगों को इस साल इस अवार्ड से समानित करा गया है यूनि मिनिस्टर ना पूछके आपसे सीधा कोपेशन मिनिस्टर पूछा जाए कि कौन है अमिचा की गुजरात से यह इलेक्शन जीते थे यह भी याद रखना नेक्ट पे आते हैं हम लोग नाफीज नैशनल आटोमेटेड फिंगरप्रिंट एदेंटिफिकेशन सिस्टम यह एक अ जो टीम थी गवर्मेंट एजंसी किस गवर्मेंट एजंसी की जिसने रिसेंटली गोल्ड अवार्ड जीता है अंडर दे एक्सलेंस ऑफ गोर्मेंट प्रोसेस जी इंजिनरिंग फ pension के एंडर यह काम करता है किसके द्वारा जीता गया है देखो सबसे पहली चीज तो आपको नाफीस की फुल फॉर्म याद रखनी है पेपर में हो सकता आपको डारेक्ट यह पूछा जाए कि अभी जो टीम ने जीता है यह किसकी टीम थी ठीक है तो यह थी नेशनल में जीता है इसको भी याद रखना यह जीता गया है अवार्ड एक्सिलेंस गवर्मेंट प्रोसेस री इंजिनरिंग फॉर डिजिटल ट्रांस्वर्मेशन के टेगरी वान तो यहां पे इस अवार्ड से इन्हें समानित करा गया था बस आपको इनका नाम याद रखना है य क्रेक्स पर आते हैं घंए एर्थ कियर्टेकर्व प्राइम मिनिस्टर कौन पौइंट हुए है किस कंट्री के पोइंड हूई है याद रखना अन्वर उलहक्क कर क्या कटार जिस मरदी नाम सहाँ इसको जान सकते हैं अब यहाँ पहे क्या है क्या है यह चृटेकर प्राइम मिनिस्टर बने है अन्वर उलहक कार जो है इनका नाम है यह किसकी जगा पे अभी एक्टिंग या केर्टेकर प्राइमिनिस्टर बने है तो यह बने शाबास शरीफ गवर्मेंट के तो यह इनको आप याद रखना पाकिस्तान न्यूस में था बहुत जादा इम्रान खान को ज वह था वह दो तरीके से बहुत इंपोर्डेंट है अब किस तरीके से इस साल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने यूस में विजट करा था और वह क्या थी वह थी स्टेट विजट से बहुत अलग होती है जैसे हमारे यहां से प्राइमिनिस्टर हायट पोस्ट पे हैं तो परधारमंतिर नेंद्र मोदी ने यहाँ पर विजिट करा था वैसे इम्रान खान ने भी विजिट करे थे तो जो गिफ्ट वहाँ पर मिलते हैं ऐसा नहीं है कि वो गिफ्ट जो है वो परस्नल हो जाते हैं किसी के परधारमंतिर नेंद्र मोदी को जो वहाँ पर गिफ्ट मिल था अब हिरासत में लिया गया है तो यह सब चीजें जो है यह इससे लिंक है और यह जब चीज यह निउस में आती है जो इस्टेट विजिट नेंदर निउस में थी तो वहां से भी वह बन जाते हैं पधारमंत्र निदर ने बहुत सारी विजिट करी है यह यूएसे में लेकिन यह जो थी पहली स्टेट विजिट भाकियों से अलग होती है यह जो अथोरिटी जैसे प्रेजिडेंट है वहां के वही इन्वाइट करेंगे तो आ आपको बता दूँ जो आर दोरसवामी है उन्हें अभी रिसेंटली एमडी बनाया गया है लाइव इंचुरंस कॉर्परेशन का इंपॉर्टन अपॉइंट में आता है लाइसी बहुत बड़ी और्गनाइजेशन है इनफेक्ट इस बार जो स्पीच दी गई थी उसमें भी प्रदानमंत्री के द्वारा कहा गया था कि LIC जो है लोगोंने किस तरीके से जब IPO लॉंच हुआ था अब IPO LIC का भी न्यूज में था IPO के full form क्या होती है तो यह होता है initial public offering तब कहा गया था कि LIC को बेचने है प्राइबेट हो जाएगा दूब जाएगा तो बट उसके बाद जिस तरीके से LIC ग्रो करा है उसके बारे में speech में में था इसी वज़ा से यह news में था तो यह question भी आपका important बन जाता है देखो यह सब चीजें इंटर लिंग्ड होती है अब जो कोई चीज आप लोगों के सामने जैसे मैंने का कि स्टेट विजिट निउस में थी वैसे इम्रान खान निउस में थे और वैसे ही हो सकता है आपसे यह केर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी पूछा जाए तो इसी तरीके से जो चीज नेंदर मोधी जी के द्वारा थोड़े साल पहले 2003 में 23 में हम लोगों ने जो है इसकी थर्ड अब्जर्वेंस करी है यानि कि 2020 में इसको शुरू करा गया था 14 अगस्त यानि कि ठीक आजादी से एक दिन पहले हम लोगों ने अब यह कहा है कि जो पार्टिशन के दौरान ज थर्ड अब्जर्वेंस डे था तो याद रखिएगा 2021 में इसको शुरू किया गया था जो पार्टिशन हुआ था जब इंडिया और पाकिस्तान दो अलग अलग देश बने थे पाकिस्तान इस दिन पर अपना अजादी का दिवस बनाता है पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस दिन था यह बहुत ही एक खतरना था हम लोग यह चीज इस तरीके से कह सकते हैं कि हमारी दादी जो थी जो हमारे Natomiast से उन लोगों ने इस चीज को फेस करा था वह लोग को इस चीज के बारे में बताते थै कि किस तरीके से वो लोग भी वहां से यहां पो पर आये थे तो इसक पर निक्ष पे आते हैं कौन सी स्टेट गवर्मेंट है जिसने रिसेंटली लॉंच करा है ग्रामीन मित्रा स्कीम में में डोर स्टेप डिलिवरी होगि गवर्मेंट सविसीज की अक्रॉस अर्ट इस ताकि प्रमॉट किया जा सके डिजिटल इंप्वार्मेट डूलर एरिए अब इसको लॉंच करा यह ग्या है प्रमोध सावंत जी इन्हों ने इसे लॉंच करा है यहां पर स्कीम जो होगी यह गोवर्मेट ऑफ गोवा की स्कीम है ताकि तोस्ट अब डिलिवरी जितनी भी government की services होती है जितनी भी इसमें आती है वो सब जो है ruler areas तक पहुंचाई जाए और digital employment जो है उसको जो है कोशिश की जाए कि जादा से जादा awareness यहां पर लेके आई जाए तो यहां पर इसे शुरू किया गया है अब यह जो एक gap आता है में digital gap आता है जो ruler और urban areas होते है उसको फिल करने की कोशिश की गई है तो यहां पर यह दो चीज़ें याद रिखना गोवा की capital क्या होती है गोवा की capital है आपकी पानाजी नेक्स पर जलते हैं question number 8 कि अगर मैं यहां पर बात करूं एक second रुकिएगा कौन सी state government ऐसी है जिसने recently announce करा है एक plan to establish India's first common testing center for unmanned aerial systems यानि की UAS drones under the defense testing infrastructure scheme DATIS देखो यह दोनों नाम याद रखने हैं आपको पहली चीज क्योंकि यह इंडिया का पहला जब कभी यह वर्ड यूज होता है इंडिया फर्स्ट तो यह बहुत ज्यादा important हो जाता है फिर आप लोगों को पूछा जाएगा अगर आप से मैं यहां पर पूछूं कि इंडिया का पहला इसके अलावा गर मैं बात करूँ इंडिया का पहला यूज होता ना तो यह बहुत important हो जाता है यह इंडिया का पहला common testing center for unmanned aerial systems बनाया गया है ड्रोन के लिए common testing center बनाया गया है किसके अंडर काम करेगा अंडर defense testing infrastructure scheme के तो यह किस ने बनाया है कौन सी state है जो इसको setup करेगी तो यह करेगी तामिल लाडू तामिल लाडू इसको अगर मैं बता दू कहां पर हुआ है तो जगा का नाम याद रखना वो है कंची पूरम कांची पूरम में इसको जो है सेट अप करा जाएगा तो तामिल लाडू government के द्वारा यह इंडिया का पहला common testing होगा तो इसलिए बहुत जादा नेक्स पर आते हैं एस पर और इंडिया कंजूमर प्राइस इंडेक्स इपी आई जो रिलीज करी गई थी नेशनल स्रेस्टिकल ऑफिस के द्वारा ऑगस्त के महीने में जो हमारा इंफलेशन डेट है वो बड़ा है जुलाई के comparison में जो अपर लिमेट सी आर बिया की दो से छे परसें टॉलरेंस रेंज की उसको भी बीट करके और जादा बढ़ गया है जो कि एक alarming situation होती है तो कितना हो चुका है यह हो चुका है 7.44 परसेंट हो यह हर महीने निकलती है लेटा याद रखना होता है कहीं बार मुश्किल हो जाता है याद रखना भी बट जैसे अभी ऑगस्त के मेने की है और सप्टमबर या अक्टूबर में तो आपको यह याद रखना है इस पर क्वेशन कहीं बार बन जाते हैं तो रिटेल इंफलेशन जो है वो बड़ी है 7. 1.44 परसेंट जो है उसको क्रॉस कर गया है जो इन आर भी का इंफलेशन टार्गेट था 2.2 से 6 परसेंट का उसको भी बीट करते हुए यह जो एक टॉलरेंस रेंज होती है मतलब यहां तक अगर मैं आपको सिंपल लेंगेज होता हूं तो यहां तक क्या है कि 6 परसेंट तक सिरियल परसेंट यह सब चीज़ें जो बढ़ जाती है तो इसकी वज़ा से जो बढ़ गई है और कितनी होगे 7.44 परसेंट ठीक है तो यहां पर इसको याद रखना और यह तीसरा ऐसा इंस्टांस हुआ है जिसमें यह बढ़ी है 15 महीने के अंदर अंदर तो यहां पर यह है थोड़ी सी अलामिंग सिट्वेशन हो दी है पहले यहां पर बहुत होड़े स्टेप्स जो है वो ले लेने चाहिए अगर हम स्टेट की बात गने कि कौन सी स्टेट थी जिसमें सबसे ज़्यादा इंफलेशन देखने को मिला है राजस्थान में सबसे ज़्यादा यह दे नेक्स्ट की बात करते हैं एन एच आई डी सी एल नेशनल हाइवे अथॉरिटी नेशनल हाइवे एन इंफरस्ट्रेक्शन डेवलेप्मेंट को इसके अभी अडिशनल चार्ज किसको मिला है एमडी का तो देखो यहां पर अगर आपको बता दू जो अडिशनल चार्ज दि करना जैसे हम लोग बोलते-बोलते कर गए थे यह एलग कंपणी है इसका यहां पर इन चीजों को याद रखना है नेक्स पर आते हैं कौन सा इस इंस्टिटूट है जिसने डिस्कवर करा है एक यूनीक कार्बन एंहांस मेटल पूर सी इंपी स्टार जिसका नाम यहां पर यह अब देखो यह क्वेशन जो है ना यह आते हैं आपके स्पेस एंड टेक्नोलोजी के वेशन अगर एग्जामिनर ने चाहा कि आप इस्ट्रोफिजिक्स बेंगलूरू करनाटका ने लेकिन आपको इसका नाम भी याद रखना है HE10051439 इसका नाम है आप किस तरीके से नाम रखा गया है वो मैं डिटेल्स पे नहीं जाओंगा बस आपको यह याद रखना है आप लोगों को यह क्वेशन जो है कहीं बार मतल यानि की जो एक registration migrant workers के लिए पोर्टल बनाये गया है यह जो है यह पोर्टल जो है किस government के द्वारा लॉंच किया गया है यह करा गया है वापिस से कैरला government के द्वारा कैरला गया मैं बात करूं कैरला ने के phone services भी शुरू करी थी आज से 2-3 साल पहले करी थी लेकिन यह कैरला बहुत सारी चीजों की वैसे निउस में था आपका question यह है homework आपको बताना है किनी दो निउस के बारे में जो भी recently करनाटा का के related थी और हम लोगों नहीं आप लोगों बताने जो आप लोगों बताने जो आपको कितना यहाँ था बिना notes को खोले और comment box में जब बाकी विच्छे देखेंगे तो उन लोगों को भी वह चीज़ें जो पता तुल जाएगी अब बात करते के बारे में इस निउस के बारे में इन्होंने user friendly वेब पोर्टल लॉंच करा है अथिदी पोर्टल जिसके तहद जितने भी migrant workers जो कैरला में आते हैं वो अपने आपको register करवा सकते हैं एक unique identification system जो होगा वो उनको मिलेगा और इसके तहद government की भी help होगी ताकि वो क्या कर सकेंगे government जितनी भी grievances जो है जो इन migrant workers को face करने पड़ते हैं वो यहां पर इस पोर्टल में लिख सकते हैं और जितने भी contractors हैं जो employees हैं जो temporary workers हैं वो भी इसमें register करवा सकते हैं तो यह portal launch करा गया है यहां पर के द्वारा और यहां पर राशन राइट कार्ड जो है अब एक और मैं आपको बता देता हूं राशन राइट कार्ड यानि की वन कंट्री वन राशन कार्ड इनिशेटिव जो लिया गया है migrant workers के लिए क्योंकि हमने कोविट के दौरान देखा था बहुत सारे लोगों को इश्यू आया था तो राशन लेने में भी तो उसके लिए उसी टाइम पे भी यह बात कहिए थी कि पड़ें लेक्ट अधार्क उबन कार्ड को लेक्व इसमें भी वह एल्प करेगा यहां पर की इन माईज़ेंड व्रकर्स को यहां पर करेगा के करेंच कर आध करों कर Meer सिएम कोन और वो है पननराई व्जाएन गरणर कोन है इसमें करला के वो आरिफ मुहम्मद खान ठीक है तो यह इतना डेटा काफी है करला के लिए नेक्स पर आते हैं कोंसी स्टेट ऐसी बनी है जो पहली स्टेट होगी इंडिया की जो फ्री इन विट्रो फर्टिलाजेशन ठेरपी जो है जो शुरू करेगी देखो यहां पर अगर मां बात करूँ तो यह शुरू करा गया है गोवा के द्वारा गोवा एक पहली स्टेट बनी है जिसने यह किया था वो थी फर्स्ट रेबीस फ्रीडे स्टेट यह दो साल पहले करेगी अपने सिटीजन को यहां पर तो यह आप लोग याद रिखना नेक्स पर आते हैं नेक्स क्वेशन के बात करूं अभी रिसेंटली जो हमारी प्रेजिडेंट है द्रोपदी मुर्मू उन्होंने विजिट करा था वेस्ट पेंगॉल को अगस्त के मीने में उसके दौ पॉइंट से बिल्कुल सही है तो इसमें सारे पॉइंट सही है अब थोड़ा सा यहां पर डिसकस कर लेते हैं प्रेजिडेंट दौपदी मुर्मू ने जब विजिट करा था तो इन्होंने लॉंच करा था इन्स विंद्यागिरी को जो कि सिक्थ शिप होगी प्रोजेक्ट कि इनमें से कौन सी है चार ऑप्शन दिये थे जो की शिप बिल्डर नहीं है तो आपके इनके नाम भी याद रखने है यह नाम किसके नाम पर रखा गया है यह माउंटें रेंज है करनाटका में और यह छेववी शिप है आउट आफ सेविंट शिप जो की सेविंटीन एक तहद दी जाएगे यहां पर आपको टोटल याद रखना है कि यह जो प्रोजेक्ट सेविंटीन ए अलफा जो चल रहा है इसके तहद कितनी शिप्स होंगी और यह साथ थी सबके नाम शायद से वी से थे अगर मां गलत नहीं हूं तो तो शिप्स शिप जो है यह अब गिलि यह बिल्कुल सही है आपको यहां पर तीनों जो है वो याद रखने हैं इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है कौन सी कंट्री की एयर फोस है जिसने रिसीव करा है ड्रॉनियर ट्वेंटीटी एट मैरिटाइम सर्विलेंस एरक्राफ्ट फ्रॉम इंडियन नेवी अब यहा हम इन क्वेशन को इतना ज्यादा इंपॉर्टन बोलते हैं इस तरह इस त्रेस इस पर तक हम मैं आपको बता दू है जो ट्रोनियर एरट्व्ट है जो मिला है अभी यह मिला है श्रीलंका की आख कि एयर फोस को शेलंकन एयर फोस को यह दिया गया है इंडियन नेवी के दौ सर्विलेंस हो सके शिलंकन एयर फोस के द्वारा उसको इंप्रूव करने के लिए यहां पर यह जो है यह दिया गया है इसको इस पूरे इवेंट के दौरान जब इंडिया का यहां पर अगर हम बात करें हमारे यहां पर 77 इंडिपेंडेंस डे बनाया जा रहा था तब जो पर अंबैसेडर होते हैं तो यह इंडिया के हैं कहां पर श्रिलंका में यह उस चाहिं पर मौझूद थे इन्होंने यह हैंडोवर करा था जो चीफ आफ स्टाफ हैं इस समय वहां के तो उन्हें यह जो है ड्रोनियर एक्राफ्ट जब वहां वहां पर दिया गया था तो यह कि याद रखिएगा जोनियर 2028 मैरी टाइम सर्विलेंस एयर क्राफ्ट यह श्रिलंका को दिया गया है इंडियन नेवी के द्वारा नेक्स प्राथे हैं कौन सब्सक्राइब कैसा है जो की इमर्ज करा है अधर टॉप परफॉर्मेंस अमंग पब्लिक सेक्टर लेंडर इन प्राइब करेंशल ये टॉप तो यह जो क्वार्टर वन है यहां पर पूछा गया है कि इन टर्म परसेंटेज वैल्यू नहीं होता वाट परसेंटेज की अगर बात की जाए तो कोन है जो टॉप परफॉर्मेंस आया कि डिपोजिट और टर्म लोन की ग्रोथ में तो वह है बैंक ऑफ महराष्ट्रा बैंक ऑफ महराष्ट्रा ने यहां पर टॉप करा है ठीक है तो यह पहली चीज है याद रखना दूसरे नंबर पर यूको बैंक रहा है तो यह चीज़ें आपको याद रखनी है इन टर्म परसेंटेज पूछा गया है यहां पर यह नहीं है कि मान लीजिए जैसे कोई बैंक है जिसने सो करोड करा है चलिया यह तो आपको जारे डिटेल में पूछा नहीं जाएगा इस पर मैं जाओंगा नहीं तो ज्यादा लंबर लेक्शर हो जाएगा वनना यह नेक्स पर आते हैं हम लोग पैंक जादा कन्फ्यूजिंग होती है बैंक ऑप महराष्टा का हैड़क अब यहां पर बच्चे जिनको नहीं पता वो सब ऑप्शन देखेंगे मुंबई और उसको मार कर देंगे लेकिन गलत हो जाएगा क्योंकि SBA का मुंबई में है आर्वी का मुंबई में तो बच्चे सोच करें 10 स्टा risenे अफ्यवेरा सिटीस इनंडिया के स्टारट ऑप सेल्स जो शुरू किये हैं रीशेंटलि इसके दा face कोशिश की जाएगी कि जितने भी सप्यकियाईश बंकि नीज होती है जो ऋ ग्रोच चाहिए किसी एक स्टार्ट अप ऐको सिस्टम के लिए तो उसको प्रम लिए हैं इसमें जो है मेन आप लोगों की एहमदाबाद आ जाता है बेंगलूरू आ जाता तोर और चिन्नाई 2 है यहाँ पर अगर तमिल्लाड़ों की बात करूं न्यू डेली आ जाता है गुर्गाओं आ जाता है यहां पर गुवाटी हैद्राबाद कानपूर किते हो एक दो तीन चार पांच शे साथ और नौ और हां एक मुंबई में खोला गया है तो यह याद रखना कि टोटल दस खोले गए हैं इंडियर मेंग के द्वारा नेक्स्ट पर चलते हैं काफी इंपोर्टेंट रहते हैं यह जो रेटिंग्स के हैं हम लोगों एक लेक्चर आप लोगों को जैनुरी से जो जून तक की सीरीज करवाई है उसमें सारी रेटिंग्स आपको बता दी है क्रिसल के द्वारा इस्टिमेट क्या करे गई है इंडिय लेकिन अभी की याद रखिएगा पहले कहा गया था कि 7.2 होगी जो की हम लोगों ने चीव करी थी 2023 में लेकिन इस बार यह का गया है कि इस बार होगी सिरफ 6% के करीब नेक्स पर आते हैं कौन सी कंपनी है जिसने रिसेंटली अपॉइंट कर रहा है परमिंदर चोप्रा को इस फर्स्ट वोमेन फुल टाम चीर्में में डी देखो वोमेन चैव मैंड है अचीवमेंट है यह बहुत बड़ी अपॉइनाट हूई है यहां पर बहुत बड़ी कंपणी में हुई है तो इनका नाम आपको याद रखना है फुल टाम cmd बनाए गया है चैर्में मैंट दे यहां पर आपको बता देंडिया जीती है दो पैच्चों की टेस्स को वेस्ट इंडीस को एक-जीरो से हरा के इसके अलावा टेस्स मेंच इसके अगरवाद करें ODA सीरीज को भी इंडिया ने जीता है और विराड कोली ने जो सौथ अफ्रिका के जैक कैलिस थे उन्हें पीछे कर दिया और फिफ्ट लीडिंग से इंडिया इंटरेशनल क्रिकेट के अब एशिया कब भी शुरू होने वा चैंपेंशिप में नीरत चोपडा ने जीता है वहां पर भी गोल्ड मेडल कितने मीटर की थो फैंगी गई थी 88.17 मीटर की थो जो थी वह फैंगी गई थी नीरत चोपडा के द्वारा नेक्स पर बात करते हैं कौन सी कंपनी एसी है जिसने एक MOU साइन करा है नॉर्थ इस् फॉर्म ने इसको रिसेंटली जो है वह साइन करा है नेक्स्ट के बात करूं कि कौन सा इसमें सा ऐसा है जो प्रेजडेंट रोपदी मुर्मू ने यहां पे जो एक विजिट करी थी इसके अकॉर्डिंग तो यह सारे सही है एक बाद हम डिसकस कर लेते हैं कि क्या इसमें इंडिन इंसयुट ऑ मैनेज्वेंट है अमेंडमेट एक 2023 इसमें डिक्लीयर कर गया है कि अब जो आई एम है हम वो अब होंगे आई एम इंस्टूट अफ नेशनल इंपार्टेंस अनांनमेंट विद अग्ट गॉर्निंग अट इंडिन इंडियर इंडियर कर गया ह यह जो टर्म्स है इनको याद रख लेना नोट कर लेना कहीं पर यह एक आदा पूछवा जा सकता है इसके अलावा जो हमारा ओएमडी आरेक्ट है यानिकि ऑफशोर एरिया एरियास मिनेरल डेवलेप्मेंट और एक्ट इसको भी अमेंड करा गया है और जो हमारा रेग्लेशन एक्ट था 2002 का उसको यहां पर मेंड करा गया है तो इंट्रेद्स क्रूशर रिफॉर्म्स ऑफ इंडियन ऑफशोर माइनिंग सेक्टर तो यह तीन करे गए थे अब आपको यहां पर पूछा जाता है आपको यहां पर पूछा जाएगा यह क तब के थे जिसको कि यहां पर मॉडिफाई किया गया है यह फिसको अमेंड करा गया तो यह आजखना डेंटिस्विल 1948 और जो हमारा ओ एमडिया रेक्ट है वह था 2002 का इनको यहां पर थोड़े से रिफॉर्म्स लाएगे हैं इसमें इनको लाएगे हैं नेक्स पर बात करते है पहला थ्री डामेंशनल प्रिंटेड पोस्ट ऑफिस अब देखो यहां पर यह जो वर्ड है अब आप लोगों को भी आइडिया हो चुका होगा मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा कि कि कित्रे जादे इंपॉर्टन यह बन जाते हैं पेपर में डारेक्ट पूछा ज है जिसने की डीटेशन और बारे करें डेवलब ऑपन सौर्ट वे जिसका कहा गया है नेशिनल कार्बन रिजिस्ट्री क्लिदिक पर देखो यह करा गया है यूंदe अफोंड़ कर रहा नाम रखोग नेशिए बॉक्स में कि कहा बेंगेंगी एक एक आपका सेलेबस में लिखा है कि इंपोर्टन इंटरनेशनल इडिजिनल और्गनेजेशन तो उसमें क्वेशन आपको हेड़कॉर्टर्स पे ही पूछा जाएगा कौन सा बैंक ऐसा है जिसने अपनी मोबाइल बैंकिंग एप लॉंच कर आपको याद रखना है किसके द्वारा की गई है इसको लॉंच किया गया है इन्हों ने यहां पे किया है अभी तो यह चलो एप्स है पहले एक चैट बॉर्ट भी निकाले जाते थे अब चैट बॉर्ट इतने जाद नहीं चल रहे बट अब आप आगी है तो आपको याद नेक्स पर आते हैं कौन सा बैंक ऐसा है जिसने जो की पहला पॉब्लिक सेक्टर बैंक बना है जिसने अमनी फ्रेसिलिटीज जो है एक्जिक्यूशन ऑफ ऑन्लाइन लॉकर एग्रिमेंट थू डिजिटल डॉक्यूमेंट एग्जिक्यूशन प्लैटफॉर्म औफ नेशनल इगर्नेंट सर्विसेस लिमिटेड जो है शुरू करी है तो किसने यहां पे शुरू करी है यह करी गई है इंडियन बैंक के द्वारा कुछ जो रेगुलेशन से वह चेंज हुए थे लॉकर एग्रिमेंट को लेके आप लोगोंने देखाऊगा बैंक्स में आप लोगों को लॉकर दिखते हैं बहुत सारे तो उसमें कुछ चेंज जो है वह किए गये थे तो अब वो सारे के सारे जो चेंजिस है एक निया एग्रिमेंट जो होगा वह कैसे करवाया जाएगा कई बैंक ने कस्टमर्स को ब्रांच में मुलाया वहां पे उनसे साइब करवाया लेकिन बैंक ने क्या किया है इनों ने एक online locker agreement जो है वह launch करा है through digital document execution platform जो की NESL का है नेशनल ई गवर्नन सर्विसेस लिमिटेड का है तो यहां से आप घर बैठे बैठे ही यह sign कर सकते हैं next पर आते हैं कौन MD CEO बने है South Indian बैंक के यह banking करेंट में आपको ज्यादा इसलिए करवाना हूं क्योंकि अभी आप लोगों का RRB में जाने वाला है तो उसमें यह questions आपको देखने को मिलेंगे किसको बनाए गया है पी आट सिशादरी जो है इन्हें अपॉइंट किया गया है MD CEO South Indian Bank का तो इनको भी यहां पर याद रखिएगा नेक्स पर आते हैं इंडिया का पहला लॉंग रेज साइड स्विंग रिवॉल्वर प्रबल विट्वाइस दरेंज ऑफ और रिवॉल्वर वस लॉंच अधा स्मॉल आंस फेक्ट्री गानपूर उत्तरप्रदेश तो कौन सी कंपनी है जिसने इसको इस स्विंग रिवॉल्वर को जो है वो बिनल कुमार सकसेना है जो डेली के LG हैं इन्होंने लॉंच करा एक ब्लॉक्चेन टेक्नोलोजी इन्दा आइसी जीएस फॉर्दा एलेक्ट्रोनिक फॉरंसिक एप्लिकेशन जिसे हम इफॉरंसिक आप भी कहते हैं तो आइसी जीएस की पहली तो मैंने को यह पूचता हो कि फॉल फॉर्म क्या है जो भी आप लोग सोचते हैं कमेंट बॉक्स पर लिखते हैं बताओ इसी जीएस क्या है तो यह मैं आपको बदा दूँ यह याद रखना एस तो यहां पर सिस्टम है यह तो चलो असान है लेकिन आइसी जीएस की फॉल फॉर्म है इंटर ऑपरेबल क् नेक्स्ट पर बात करते हैं आज के लास्ट कोईशन के ऊपर वर्ल्ट फोटोग्रफी डे जो है यह अब्जर्फ करा जाता है उन्नीस अगस्ट के दिन इसकी थीम क्या थी तो इसकी जो थीम थी वह थी लैंड्सकेप काफी इजी स्कीम थीम थी बट यह पूछी जा सकती है अप्शन में हो सकता आपको पोट्रेट भी देते तो याद रखिएगा तो यह थे हमारे इंपॉर्णन करंट फेर्स अगस्ट थर्ड वीक के आई होप आपको आपको पसंद आया होगा बहुत जल्द हम लोग जैनुरी से लेके जो ऑगस्ट का वेट करने हैं बच्चे दीने लेक्च्चर के साथ अब दीजिए इजादत वैव नाइस जे बबेडेकर अल देवरी बेस्ट सीव सून